हलो उन वेल्कम टॉ दसिवील टेग्ट आज अपन डायरेक्ट करन्ट उर डी सिरकीट यला चालू करनारे डी सिरकीट आपन माक से दोन लेक्चर काया direct current circuit या चाप्टर ला चालू करना रहे सर्कृट दोन प्रकार जासताथ एक AC सर्कृट, एक DC सर्कृट आपलेला MPSC मदे पहला उनीट है direct current circuit DC सर्किट, आपन ते start करते हैं हाथ ये DC सर्किट मदे काय आपलेला बगायचे ये DC सर्किट मदे आप लेला काए-भागाएग्छे तेचं में एक तुम्हाला ओवर्लूक करुन देतो ओवर भ्यू कि आपन काए-भागनारे सगलेत पहले आपन DC सर्कीट चालू जाला कि आपन भागनारे Ohumns Law जा बागनारे Ohumns Law या Ohumns Law मधे दोन प्रकारेत ने, ओहम्स लॉओ यह चा बद्दल आपन माहिती गेनारे आणि ओहम्स लॉचान अंतर एक दुसरा लॉओ आहे किर्चॉफ्स लॉओ कोंटा लॉओ किर्चॉफ्स लॉओ आथा या किर्चॉफ्स लॉओ मदे दोन प्रकाड़ेत। किर्चॉफ्स लॉओ किर्चॉफ्स लॉओ दूसरा है किर्चॉफ्स करंटॉच लॉओ ठीक्चे तर यह दोनी लौ आपन भगना रे यह दोनी लौ यूज ओताथ analysis of circuit साथी analysis of DC circuit यह जा साथी यह law यूज होताथ next आपन या उनीट माद भगना रे थेरमस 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 रिलेटेड आहेद नेटवर्क रिडशन नेटवर्क रिड़क्शन मंझे काय सर नीट सांगा ना मंझे एकाद कॉम्प्लिकेटेट सर्कीट आसे वाकड तिकड कसे यास इते दिलिला आसे लितर रेजिस्टन्स दिलिला आसे तर आशा प्रकार चा आउगड सर्कीट ला सोप पर रिड्यूस करने याचा साथी काई थेरम्स दिलिला है काई थेरम्स वापरोन आपन नेटवर्क से रिड़क्शन करनार complicated network is converted into the simplified network so with the help of this theorem we are going to convert that complicated network into the simplified network so या सगल्या गुष्टी आपन या unit मदे बगनार आजोन कई रहलेका एक मिंटा आजोन कई रहलेका the network reduction थेरम नंतर दोन थेरम है था जोन specific quantity थेरम and maximum power transmission थेरम specific quantity थेरम Q-U-A-N-T-I-T-Y quantity थेरम and in next अपन बगना राहोत maximum power transmission थेरम ठीके? घाबर नहीं जाये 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 आपन काया चालू केले पुना एकदा सांगतो आपन आज DC सर्कीट हा नवीन यूनिट चालू केले आत्ता परेंद आपन काया बगितला जब बेसिक गोष्टी तुमाला महीत आसला पाई जे होत्या चार्ज, वोल्टेज, करंट या सगले गोष्टी तुमाला मी आगोदर चा लेक्चर मदे सांगितली ले आत्ते करंट नस्तिल शिकला तो करंट आत्ता मी सांगे तो या बेसिक कंसेप्ट नंतर आज पसुन आपन पहिला यूनिट चालू करना रे पहिला यूनिट मदे सगले पहिला यूनिट मदे सगले पहिला अपन तो Ohamg's law बगना रे Next Ohamg's law बगितला नंतर आपन बगना रे किरचौपs law Kirchop lên चे दोन law हेत एक किरचौप voltage law एक किरचौप current law Next वेयुँच सेत network production साटि अटे बगना रेत नेक्स्ट आजून दोन थेरम है एक स्पेसिपिक कॉंटिटी थेरम, मैक्सिमम पावर ट्रांस्मिशन थेरम यह बाँ आता मी एक्जाम चा दुरुष्टी नी सांगतो एक्जाम मदे कशावर जासता क्वोश्चन है तर एक्जाम मदे आत्ता परेंजर MPSC 2017, 2018 येचे जर तुम्ही पेपर भगितले, तर या लाचे स्टेटमेंट किर्चाफ वोल्टेज लो आनी किर्चाफ करंट लो येचे जी स्टेटमेंट एतना, ते एज इटीज विचारनेचा प्रहतन केला 2021 ला येचे एनलीसिस आलो उता, मंजे कदी-कदी येचे स्टेटमेंट पिचारता, कदी-कदी येचे वर एनलीसिस वर कोश्चन है तो पन किर्चाफ्स लाहा नेमी आत्ता परेंथ आलेला आई तेचा मोड़ा किर्चोप्स लाहा आपन नीड बगनारे, येचे रिलेटेड आपन एक्जाम्पल सौल करूनगे नारे नेक्स्ट, या किर्चोप्स लाहा वर समझा एनलीसिस वर कोश्चन आला, तो जनरली या थेरम्स वर थेरी कोश्चन है तो कि सपोज नॉर्टन थेरम आसेल, तर नॉर्टन थेरम काई मनता, वत इसन षटेटमेंट, खते-मेंट है-कि कर्श। नौर्टन स्धेरम थेवनिश्थेरम है फे थेरम काय मनता यह स्टेट्मेंट में टमाला से एक्टर पुर्ण स्टेट्मेंट तो खाली नावा दे अर एन ए बम नौर्टन से थेरम है टियुनिश्चा तेरम है किर्चाप्स intense نव दीज कमाhnा आशे ओप्शन दिले नंतर तुम्हाला तेचातना राइट ओप्शन टिक करने साथी यह थेरम माहिती बाई यह याचा नेटवर्क रिडक्शन वर कधी आज परें प्रोब्लेम आलेल नहीं जसमी तुम्हाला सांगे इतला ना यह थेरम काय सांगता कॉंप्लिकेटेड नेट थेरी क्वेश्चन में काय याचा लावर्मना की मा थेरम वर डायरेक्ट थेरी क्वेश्चन है ओके वाइल किर्चॉप्स लावर्म आपलेला प्रोब्लेम सियता आतो तो आपने सग्ड़े पॉइंट एक तम नीट स्टड़ी करना राहेद और स्टार्ट कुरेद आपला पहिला यूनिट ताइज दीशी शर्कित ओके स्टार्ट कुरेद दीशी शर्कित दीशी शर्कित dc सर्कित मदे सग्ड़ात पहिले काय सांगित लमीका आए सग्ड़ात पहिले ओहम्स लो सब्सक्राइद पहला लौक ओंटा है ओहम्स लौक ठीक है आता हाँ ओहम्स लौक आये मन्तो हाँ ओहम्स लौक आसा मन्तो So, the potential difference, potential difference across any two point, the potential difference across any two point of the conductor, of the conductor is directly proportional, is directly proportional to the to the current flowing through it current flowing through it current flowing through it current flowing through it ठीके ना है बगा है या या प्रकार्च स्टेट्मेंट जशास्त सा तुमाला एक्जाम मदे विचार्थिल आसे नाए मी तुमाला प्रॉपर लिहून देनाचा प्रहतने केला है पुस्तकी लैंग्वेज लिहून देली माज़ा डोक आत काये ठेवले आसे ज़ा तुमी विचार्थाल तो माज़ा डोक आत है statement ठेवले ला नसता माज़ा डोक आत है आसता V is directly proportional to I है माज़ा डोक आतास माज़े V काया है V आ है potential difference काया है V आ है potential difference I काया है current ठीके बगा आता है सेंटेंस हुदा काय सांगते the potential difference माज़ी ज़ा notes तुमी बगितली तर potential difference ला मी highlight के लेले बगा दिसते potential difference आसे keyword ज़े असतात ना keyword ला अपले अला लगेच कोड़ूने तकी हे थेरम विचार लेले so तुमी पन helium गेतना याला mark करा ज़ा the potential difference माज़े काय ज़ाला voltage across any two point of the conductor across any two point of the conductor what is conductor conductor from which current can flow बरबर ना electricity ज़े ज़ातना flow होते insulator माज़े काय ज़े ज़ातना electricity flow होतने so the potential difference across any two point of the conductor is directly proportional to the current flowing through it मांज़े थोड़के यात potential difference is directly proportional to current तेच मी तह लीले चला यहँड़ा कराला तुमाला माहता यच आज़ुन simplify करालाज गेलो आपन तर हे आश जीते alpha मांज़े directly proportional दीलेला आसता आपलेला एक constant ग्याव लागतो हा constant असतो R आणि है आएला आए इदलीलें R is the resistance R is the resistance या resistance unit काया है resistance unit है ओहम हे हाथे चा सिंबॉल है ठीके resistance unit ओहम चा सिंबॉल हा है ठीके हे लक्षट्टेवा किर्चो किर्चोफ लाचालू करायचा आगोधर आपलेला नेमी हे रिलेशन महिती पाईजे हे कुब basic relation है the potential difference across any two point of the conductor is directly proportional to the current flowing through it V is directly proportional to I V is equal to RI and resistance unit है ओहम ठीके है किर्चोट्ट माराईजेदा मारून गया माँ आपनेचान अंतरचा law लगेच्छालू करवे ओके मारला चला आथ DC सर्कीट मदला पहला जो point होता Ohm's law हाँ Ohm's law अपला complete जाला येचार काई question वगर यतने आला तरी काई question है नरे आया V is equal to IR तुमाला V ची value दिले लिया सेल, I ची दिले लिया सेल तर रेजिस्टन्स काड़ता जे नर तुमाला आज उन दूसरा R आनी I ची दिला सेल तुमाला voltage कालकुलेट करना खुब, खुब सिंपल है तेचा मुझे येचा और मी काई question solve नहीं करूंगे आपले अला नंतर वेड मिडाला तर आपन solve करूंगे येचा मदे काहिच नहीं काहिच नहीं काहिच नहीं लिते वापराज है that is nothing but the Oham's law तो Oham's law आपन प्रोब्लेम नहीं solve करूं आपन वेड मिडाला ना शेवटी तो solve करूंगे आता सद्ध्य आपन पूड़े जवए दूसरा लौ आहे किर्चौप's law किर्चौप's law किर्चौप किर्चौप's law आसा जावळेस मंतात त्यावळेस माझा डोक्या मदे हे यदा summation of EMF plus summation of voltage is equal to 0 माझा डोक्या मदेन definition यतने वर कमी पाइलेस सांटू मी आसा definition रट्टात तुमालाई मारा लागनार पंड सद्ध्य चा कंडिशनला एकदम धाड़ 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 तुम्माला लिउन गेने सेटी definition तुम्मालाई नहीं लक्षत रहुषकत आज जरी मी पाठ करूंगे तली त्या definition ची गरज नस्ते definition पेक्षा हे की point महीती पाइजे जसमी तुम्मालाम आक्चे चत संगितला potential difference लामी हाइलाइट के ले करंटलामी हाइलाइट के ले relation महीती पाइजे त्या mathematical equation परना आपलेला जर एकजाम मते statement आला तो त्या आपलेला धी सुना जेत अरे हात किर्चौफ voltage लाए हात किर्चौफ current लाए तर आपन आत ये चा वरना स्टेटमेंट बहू किर्चौफ्स ला मधे पहला लाँ है voltage लाँ, कोणता लाँ है voltage लाँ कोणता लाँ है voltage लाँ, है ये वोल्टेज लाँ एक्स्प्लेण जालान अंतरा पंटेचा related problem solve कुरूया ठीके, आज आपन एवड़स बगवयाद, किर्चौफ मादला पहला वोल्टेज लो सम्झान गिवयाद आणि तेचा रिलेटेड प्रोब्लेम्स ओल कुरुयाद ठीके, किर्चौफ वोल्टेज लो आलरे आला कि तुमचा डोक्या मदे हे आसा आलब आएगे समेशन ओफ एमेफ प्लस समेशन ओफ वोल्टेज इस इकवल टु जीरो यचा मीनिंग काया है? समेशन ओफ एमेफ प्लस समेशन ओफ वोल्टेज इस इकवल टु जीरो यचा मीनिंग आपन मी जावड़स तुमला इता स्टेटमेंट लिऊन दिलना त्यावेस आपन मीनिंग बगुयाद मी चुकुन लाइट लावाल अभी सर लोका प्रकाश थोड़ा कमी पढ़ला असिल ठीके बगादा साल दे गिर्चा फोल्टेज लापन बगु मी पहलांदा स्टेटमेंट लितो माई एक्स्प्लेंड करतो in a closed circuit his statement लितोड़ा in a closed circuit in a closed circuit in a closed circuit or mesh or mesh the algebraic sum of all EMF the algebraic sum of all EMF and voltage drop and voltage drop will be 0 will be 0 ठीके हैं? सांग तो tension घ्यून अगा आपले लेक्चर ला tension घ्यून जमतने कारण मी माला जितका वेड़ वाटल तितका मी एक पोईंट ला देतो माज आसनाई कि बबा या पोईंट ला पटकन घ्यून टाका ये चा और प्रोब्लेम येतनाई मी जितका जाला महत्व ये तितका दिऊंद रहतो जासा मी आगोदर चा पोईंट ला ओम्स ला किती चिल्ला रहते माज़े V is equal to IR तुमाला values देना रहते फक्त value दिल्या नंतर तुमाला भागा करगूना करज करेशे याचा तसने याला मी प्रोपर वेर दिल आचा लेक्चर जरी कम्मी पढ़ला तो उद्यास उद्या मी voltage ला गीऊ शकतो माज़ा इश्व बाने नाई कम्मी पढ़ना ठीके पढ़ला तर उद्या पन आप नेजगे ठीके चला किर्चोफ नी पहिला ला सांगितला voltage ला या voltage लाच स्टेटमेंट है तर चामादे मी हाईलाइट याला करतो इन ख्लोज सर्किट सर्किट हे open नसल पाईजे close आसल पाईजे open नसल पाईजे मंजे का है ते close आसल पाईजे जस इत वोल्टेज इत तुमचे रजिस्टन्स या से close पाईजे सर्किट सा याला मनाईचे close सर्किट तर सर्किट जर close आसेल तेमवाज तुमी किर्चोफ सा वोल्टेज लाँ वापरू शकता कारन तेनी सांग्तनाच कशा साटी एक्स्ट्रा देनी जर पॉइंट वाडोले कशा लास्ती या किर्चोफ नाचा मानसा नी सांग्तनाच जर clear के लाए कि इना close circuit माजाला close circuit साटी आए इना close circuit और मेश ये मेश का है मी तुमाल समोर सांग्तो एक्जांपल सॉल करता ना सांग्तो आता मी किती जरी बढ़बढ के लिए तुमाल ते मेश करना ने मी तुमाला एक्जांपल सॉल करा है जबढ़े सांग्तो मेश का शाला मनता दानी लूप का शाला मनता ठीके किर्चोफ मना तो था कि इना close circuit और मेश अलजेब्रिक सम अफ आल एमेफ और वोल्टेज ड्रॉप विल बी जीरो मी काई केला माला एक close circuit डोका मादे ठीउन दीला डोका क्लोज़जे माज़ज डोका मादे मी एक close circuit ठीउन दीला बाखी काई केला मी याचा expression तयार केला mathematical काई सांग इतले sum of एमेफ और sum of वोल्टेज विल बी जीरो तीचितली लीला मी sum of all एमेफ प्लस sum of वोल्टेज is equal to 0 एकजाम मदे हे चे डाइरेक्ट ठेरी क्वेस्चन यता आथ ठीके मग तुमी ना तीटा option आशे दिलेलासता KVL, KCL, Oham's law, आणी none of these तुमी छान पाइकी जा confuse आसता आलता यता मारून KCL वर हे आसता KVL, this is the Kirchhoff voltage law करने चात voltage आलेले, ना वा तसे so if there is a closed circuit then the algebraic sum of all एमेफ and the voltage drop will be 0 this is what the Kirchhoff voltage law आथा हे Kirchhoff voltage law तुमाला सांगेतला Kirchhoff voltage law चा तुमाला मी expression करून दिला आथा हे जाल्यान अंतर तुमाला एक गोष्ट सांगतो साइन कन्वेंशन कशे गयाएचे यह बखा ठीके उके जर current flowing through circuit हाँ जर positive to negative पहलान ना ही केज़ गयाँ तुमाँ negative to positive जाता सेल then the rise in voltage और दुसरा केज मधे positive to negative जाता सेल तर there is a drop in voltage negative to positive rise in voltage positive to negative drop in voltage यह कसव आपराइज़ सँ है मी तुमाला यह नारे example मदे सम्दून सांतो अताफ़क्त तुम्ही है statement लगशट्टिवा तेस जा mathematical expression लगशट्टिवा माजा डोक्यात fix मदे आए मी तुमाला दोन गोष्टी example solve करता ना सांग नारे ती मन्जे पहली गोष्ट मेश कायास्त मेश आनि लूप कायास्त आनि दूसरा ये rise in voltage कदी positive गयास आनि drop in voltage कदी negative गयास drop in voltage कशाला मन्ताथ rise in voltage कशाला मन्ताथ हेचा साथी आप लेले example solve कर ओलागे ठीके? करन मी verbally किती जरी सांग इतला ना imagine नाए होनार आपन आउट सिविल जे ये आपन इलेक्ट्रिकल सो आपन डाइरेक्ट एक्जाम्पल ला solve कर रहे बर तुमाला माला एक सांगाई चाह आसा उता की मी माजा अब्यासत में कड़ून गेतली बर कही गोष्ट तुमाला जयवा तुमी थोड़ा फर अब्यास करताल त्यावल्स तुमाला ही गोष्ट कले ये किर्चॉफ बाबा जो आहे ना किर्चॉफ ये किर्चॉफ नी दिले आहे तो दोन ला एक दिलाए KVL that is किर्चॉफ वोल्टेज लाउ आनि दूसरा दिलाए KCL किर्चॉफ करंट लाउ आपने दोनी लाउ बगना रहोत ये दोनी लाउ यूज कशा सेटी होताँ आनालिसिस आफ सर्कीट क्या मैंनला आनालिसिस आफ सर्कीट या किर्चॉफ नी KVL KCL दोन लाउ दिले त्या दोनी ही लाउ नी आनलिसिस आफ सर्कीट होता पन परिक्षे मदे तुमाला आशा मनना रेका कि solve this circuit using KVL और solve this circuit using KCL आनि आशा दरी मनला तेननी तो तुमाला काये रिटन पेपर दैचे है के दिता नाहीं तुमाला दैचे objective पेपर सो माजा प्रयतना आशा आसेल कि आपन लाउ तर दोनी शिकू KVL पन शिकू KCL पन पर्फेक्ट एकच करू दोनी इज़ पर्फेक्ट कराईचा नाधी लागले याई तो दो घन मते confusion होन जाई त्याचा मुळे माजा आसा मननने कि आपन KVL हाजो लाउ हेना यला नीट बगू याचा वरचे question solve करू KCL हापत लाउ बगू याचा वरचे example आपन solve नहीं करू का नहीं करू करन ये दोनी सर्किट चाज अनलिसिस करना रे तुमी सर तोंडा नी खा का आसा खा आंसर तो दोगा नी सेम अचे नारे आपला mathematics सरक mathematics ला कुंती method वा परली ता आंसर तो सेम अचे त तो माजा आसा मनने जरी दोन method आसले तो आपन एकस method सांगली करना ये method बगनार आपन अपन ये नी कदी problem solve ने करना डोगा मादे गेलमी काया बोलो तो KVL आपन स्टार्ट कुरूया था था ये चा रिलेटेड एक्जांपल सरू करना मेश अनलिसिस बाई KVL काया मनलमी मेश अनलिसिस बाई KVL किर्च ओफ वोल्टेज लो किर्च ओफ वोल्टेज लो नी आपन मेश अनलिसिस करनार आहोत पहले नदी एक तुमाला सर्किट दाखोतो ठीक है? या सर्किट ला तमी नाव दिऊंटाकू का? दिऊंटाप लीज नाव मला A, B, C, D, E, F ये ते वोल्टेज आहे या आहे पॉजिटिव या आहे निगेटिव ठीक है? आता तुमाला मला दोन गोश्टी सांगाय चाहोता मेश अनि लूप मतला फरक काय सांगाय चाहोता? What is mesh and what is loop? या चतला फरक सांगाय चाहोता हाज अला आपला question number 1 जो मितुमाल सांगतो दुसरा है मितुमाल सांगनार होता drop in voltage drop in voltage कदि and rise in voltage कदि rise in voltage कदि ये दोन question तुमाला सांगतो मनलो है भगा मेश आनी लूप मदला एक बेसिक डिफ्रेंस आसा है कि मेश हासा पार्ट अस्तो तेचा मदे आजून सर्किट नस्ता सपोज मी जर A, B, E, F A, B, E, F हे चवकों नी यवड़ जर सर्किट कंसिडर केला तर हे आहे मेश हे काया हे? मेश जर मी A, B, C, D, E, F या यवड़ अमोटे सर्किट चा आत आजून एक सर्किट है ना? याचा मुले दोन कमपाट्मेंट टैयर होता सो हाज आला लूप ठीके ना? या दोगान मदला बेसिक डिफ्रेंस आहे कि जा सर्किट चा आतून परत सर्किट नस्त closed path अस्तो त्याचा आतून परत सर्किट नस्त त्याला मानाचा मेश आनि जाचा आतून आस्त सर्किट त्याला मानाचा लूप त्याचा तुमाला हे कड़ाला आसल कि याला मेश मनतात याला मेश मनतात आनि या कम्बाइन याला मनतात लूप ठीके, आता तुमी माला विचरतल, लूप चा आत नेमी सर्किट आसल पाईजेच का, तर आसा कई बंदन का रखने सपोस्टो माला एकजाम मदे ही लाइन दिलीच नस्ती, तहें कम्बाइन सर्किट सुद्दा लूप जाला आस्त पर मेश चा आत आपाइजे आस ने अम नाहिए, पन मेश चा आत आजोन सर्किट नसल पाईजेच जर ही लाइन नस्ती तह याला लूप ज इंक मनता आला स्त, खरण हुब कंपाटमेंट से च deux ओके ना? जो जा सर्किट चा आत परत्फवलक नसे तयला मनाईचा closed loop तेला काय मनाईचा closed loop और closed path और तेला simply मनाईचा mesh और जय चाया ताजुन circuit आशु शकत तेला मनाईचा loop but there is no restriction that the loop is not having but there is no restriction that the loop is having compulsorily one circuit in it मैंजे मी काया बोलो loop ला कोट चास restriction नाई किते चा मदे एखाद circuit आजुन आसलाज पाईजे mesh सफक्त मनने माजा आजुन circuit नासलापाईजे loop ला दोनी चलता आज आसलादरीपन आपन मनुशक तो नसलादरीपन मनुशक this is the basic difference between mesh and loop हाँ A, B, E, F काय जाला mesh हाँ B, C, D, E काय जाला mesh ठीके मेश आनी loop मदला तो माला फरक कडा दा आता आजुन माला खाय सांगाय जो था हाँ, rise and drop in voltage तर जर तुमशा current हा negative to positive जाता सेल current flowing through circuit it's flowing from negative to positive then there is a rise एकादा मानूस negativity कड़ून positivity कड़े जाता सेल तर तेची उन्नती होती है मैंजे rise होते so there is a rise in voltage आनी एकादा उल्ट चांगला भीचारा छान नो करिकरत होता वैसे कमोत होता तेला लालज जाली दोन नमर चे धन्दे चालू केले so there is a drop in voltage drop in voltage मैंजे काई आस्त जो मानूस positive होता भाहले पन तो आता कुट वाला आला है negativity करे so this is drop in voltage ठीके this is the difference between rise in voltage and drop in voltage ओके screenshot मारा जाता मारा जावयात अपन पुडे आता मीं तुम्हाला एक circuit काड़ून दाखो तो खूब basic पस्ना गेत वे बर का मीं खूब मन्जे यतको basic तुम्हाला वाटतने internet वर कोनी घेत आसल तो चांगले वेरी गूड़ GP खूप गेशिक है वागा यहाला मन्टत resistance यहाला मन्टत resistance अरे यहाल बैटरी ने दाखो लिया पन बैटरी मन्जे आसते voltage जब बैटरी जना सेल 쳐हा रेजिस्ट अकाम रेजिस्टांस काय करताथ यहीजी बैटरी लाव लिये मुले current flow तो ठीके? या current ला resist करने जा इथुन यहला या current ला जाय चाई श रलत तिला थोड़ा सा त्लाज देने जा काम resistance करताथ so this is battery this is current this is resistance this is mesh or you can say loop ठीके? आता बोलाबर रही ता है खाय जलास्त this is mesh this is mesh and this whole is loop ठीके, चला, एकड़ाला तुम्हाला काय सांगीतला, आता आपन एचा रिलेटेड एक प्रोब्लेम सॉल कुरयात, मग तुम्हाला आजून छान पकी गुष्टी क्लियर होतीला, हाँ, चला, लिउन गया, लिउन गया, वही पुस्तक पेन पेन सिल्सोबट ठेवाई चाच, न लेक्चर ला बस्ता नाज, तुम्ही एक रव बुक, रव बुक मन्हाला बेक्षा चाशे पांडरे कागत, छान ते चावर टाइटल लाईचा, आएणी मग चालू कराईचा, कारण मी घेतो है, ते आत्यांत सिस्टिमेटिक घेतो है, मी आत तुम्हा लगाया सांगीतला, क कि माज़ा व्यू काई, या यूनिट बदल मी काई काई स्टार्ट करना रे, काई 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 शिकोना रे, तुम्हा आज मी घेतो है, कि आज मला किर्च ओफ वल्टेज लाँचा, एक्जांपल सॉल करून गाईचा, तो तो परें प्रतिक दूशी एक माज़ा ए मास था, ते ये चनंतर बेसिक डिफ्रेंस सांगितला मेश अनी लूप मातला, ये चनंतर राइज और डॉप इन वोल्टेज सांगितला, नॉर्मल सर्कीट मदे काई काई पैरामेटर सास्तात, कशला बैटरी, कशला करण, कशला रेजिस्टन्स माना थे सांगितला, आता एक्चुल पन प्रोब्लेम सॉल्विंग ला सालू करना रे, ठीके, चला, क्यालकुलेट, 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 of two ohm resistance of two ohm resistance for a given circuit using mesh analysis for a given circuit for a given circuit using mesh analysis mesh analysis एबा तेननी mesh analysis दियू की nodal analysis दियू मेश मनजे थोड़के तेनच मनने की किर्च पोल्टेज लाव आपरूँ ये तुमची objective exam है तेनी mesh जरी दिली इतरी तुम्हाला एका देला आटले की मी current law नी solve करतो तो solve करूँ शक्ता दूमी आंसर से मिल बट मी आतता देचत एक्जांप तेन मेश आसलेल सर्कीट गेतले माला वाट्ट किमी पहिलांदा तुम्हा दोन मेश आसलेल सर्कीट गेतो मक तुम्हाला एक दाते बेस क्लियर जाला ना मा तुम्हाला तोडे लेवल वाड़ो ओके बगा सर्कीट calculate the current in branch AB of 2ohm resistance for a given circuit using mesh analysis स्वाला मी तुम्हाला इते छान पईकी एक सर्कीट काड़ों देतो ये branch AB आहे इते मी काय लावली आहे बैटरी लग शकतो ना कोणाल के आड़चन इता मी दियून टक्तो resistance इता मी दियून टक्तो resistance इते resistance आज़न कुटो कुटो दियू चीके बस जाला यहवड़च ए बी सी डी ए ए एफ ठीके ना चला आणि एननी सांगितल कुटे calculate मी यहला यहला AB कराची सोरी यहाँ आश्या मदल्य ब्रांच कदी पंड विचारत आस्तत बर MPSC चे माक्चे पेपर जरी पाईले ना तुमी 2001 आश्याच गया ना 2001 आश्या मदल्य ब्रांच विचारत आत्या मनुन मी पन काहे करनार मी मुद्धा मन नाव बदल्ले ठीके नाव लखाये आपले यहाँ शेक्स्पियर निगा कुंतरी मनले चे नाव लखाये ठीवले A C D B F काय रहेले A B C E रहेले ना ठीके यहले E नाव दिऊंटा तुम्हाला हे सगले चे रेजिस्टंस लागनारे बैटरी 20 वोल्ट ठीके बैटरी 20 वोल्ट गिवयाद आपन बाखी तुम्हाला रेजिस्टंस देतो इते चार ओहम इते दोन ओहम बर एक सांग तो तुम्हाला ए प्रोब्लेम मनानी तयार केले मी माला यहाँ उत्तर महाई तीने आपन सौल करूयाद प्रोसेस सेम रहेल आंसर चा माला मी कैलकुलेट नहीं करून बगितला का नहीं करून बगितला मायजा जाओल एकदम टीन मेश चे एक दोन आणी तीन तो यह एकदम पहिला स्टेजला यहोड़ जेवन मंजे चारा जासतो होईल मनुन मी थोड़सा हाडू-हाडू गेतले इते माला फोर हम रेजिस्टन्स दिसला इते टू इते टू आनी माला सांगितला काये दो नहीं ब्रांच जी एबी आहे यह चातला तुम्ही करंट क्यालकुलेट कराईचा है चला हाँ मेश काये जाला यह मेश चानाव काये मेश नंबर वन मनु मी याला ठीके मेश नंबर यहला मी काये मनु मेश नंबर टू ठीके ना चला आता कदी पन एक गोश्ट लक्ष अठेवाईजी जावलेश तुम्हाला करंट चा डायरेक्शन दिलेलना सेल ना करंट करंट कासा फ्लो होतो है करंट कासा फ्लो होतो है तर नहीं मी तुम्ही आज याचा जी direction आसेल तेच याचा पाईज याँ तो याचा दाख होताल उल्ट तमा याचा पन उल्ट दाख हो लागे ठीके या मेश सा सर्कीट मदला करंट मी मनतो I1 फ्लो जाला याचा आतला करंट जाला है I2 फ्लो चला आता मी काय करतो इते applying KVL applying KVL किर्चो फोल्टेज लो for the मेश नंबर वन मेश नंबर वन ला मी काय करतो वोल्टेज लो लावाई चा वेड़ेश मी पहला न बगतो इते रेजिस्टन्स है मेश नंबर वन चाच विचार करायाचा शाँ हा हा करंट आसा फ्लो हो तसता-न ये चतना सा फ्लो हो तसता-न आला कों त्रास देला 4 न त्रास देतो मंझे या करंट चीजी intensity आसेल या करंट चीजी के power आसेल तो हे चार होग कमी करनाच प्रहत्न लागउनकरतो है 4 into I1, हे कुटुन आला? V is equal to IR, काए हे Oham's law, current आनी resistance सा गुणा कर, हा इतुन current flow तो ता हा आला इथे 4 Oham resistance, तो मी ती तलीला negative multiplied by I1, ठीके? आता हा इतुन निगाला, तो आला इते, पुना आला 2 Oham resistance, minus 2, आता या ठीका नी हा I1 पने चातना flow हुईल, हा I2 पने चातना flow हुईल, मा काए कराईचा? तुमाला जा given नसेल, कि I1 मोठा है, I2 पेक्षा, कि मा I2 मोठा है, I1 पेक्षा, आसा जर given नसेल प्राबलेम मादे, तो तुम्ही assume कराईचा, जा circuit मननना तुम्ही पहलेंदा flow होता हाथ, मनजे suppose मी आता mesh number 1 अंच consider के ले ना, तो यचा मननना हा I2 माइनस कराईचा, ठीके? तर मी इत परें तालो होतो, इतुन माजा current I1 इते आला, हा जाला minus 2, हा minus 2 इते लिला, आनी इते मी काए लितो? इते मी लि I2, एवड़ लिला? ओके, बाखी यवड़ एक मेश मदे तुम्हाला कूटे बैटरी दिशती एका? नई दिशते ना, बैटरी नई दिशते ना, बैटरी नई दिशली तो छान पाईकी लिया जा दितो is equal to 0, कै लिया जा? is equal to 0, आनी बैटरी जा दिसली आसती, तो बैटरी चा वोल्टेज आपन किते लिला स्था, लिया याला जारा, simplify करा, 4I1 minus 2I1 plus 2I2 is equal to 0, करा एडिशन, minus 6I1 plus 2I2 is equal to 0, एज आला तुम्हा, एक्वेशन नमबर 1, similarly, आता मेश 2 साथी आपलेला एक्वेशन तयार कराएचे, for मेश नमबर 2, कराएचा साथी एक्वेशन, बगाबर, हाँ आएटू आसा फ्लो होतो, direct इतने आएचे, पहिलेंदी इतुन स्टार्ट करा, हाँ आएटू आसा फ्लो होतो, इतने त्रास दिला एला, minus 2I2, इतुन आसा फ्लो हो जाला, हाँ, इकड़ना आसा चाला है करन, so, तुम्चा जे इतला, drop आसेल, voltage चा, कराईज आसेल, सांगा माला, कसा चाला है, negative to positive, negativity करना, एका ता मानुस सांगला, सांगला, नीती कर चाला है, positivity कर चाला है, काय विल, rise in voltage, मन्जे ते का आसा, plus 20, ठीक्या, plus 20, आता इते या, इते i1 ओगरे कही नासता, इते डायरेक्ट जी वैल्यू है ना, ती प्लस माइनस पक्त तुम्आला लिया आएचा, आसता, इतुन निगेटिव करना positive जाते, तर मी ती डायरेक्ट, इते लिउन टाकली वैल्यू, positive, आता इतुन इते या, इतुन इता आले की यहा काये, माइनस दोन, आता मी हे सर्किट कंसिडर करते, एता मी काया मननार, i2 माइनस i1, i2 माइनस i1 इस इक्वल टु जीरो, ओके ना, सॉल कर रहेला, 2i2 प्लस 20 माइनस 2i2 प्लस 2i1 इस इक्वल टु जीरो, यह चा फाइनल उत्तर काये जला, दोन आनी दोन चार i2, i1 ची ब्याल्यू कीती आली, 2i1 बरवन्ना, इस इक्वल टु माइनस 20, तिकड़ पाठों दिलामी, चला, हे काया में डाला, आपलेला, एक्वेशन नंबर 2, आता हे दोनी एक्वेशन आपलेला, सॉल कराईचे, यह दोनी एक्वेशन सॉल केले, कि आपलेला, काय में डाला i1 आणी i2 चा वैल्यू, करा सॉल, काय हुईल बर इता सॉल कराईचे तर, हाँ, एक काम करा, यह माइनस 4i2 आहे ना, आणी इता 2i2 ए, आपलेला, i2, i2 कैंसल कराईचे, तो यह एक्वेशन ला, तुमी कशा नी मल्टिप्लाई करा, 2 नी, का बरे 2 नी, कारन यहला जो 2 नी मल्टिप्लाई केला, यह पूर्णा एक्वेशन ला, तो इता 4i2 प्लस हुन जेल, यह इता काया, 4i2 माइनस है न, तो ते कट हुन जेल, कसा बगाता यह गड़े, 2 नी मल्टिप्लाई केला नंतर, यह एक्वेशन काया जाला, minus 12i1, plus 4i2, is equal to 0, चला, यह एक्वेशन आनी, यह एक्वेशन, इता ली तो पर कमी, इता लीला नंतर काया दिशते माला, minus 12i1, plus 4i2, is equal to 0, ओके न, हे लील, आता हे, plus, एडिशन कुरतो मी दोगांची, 2i1, minus 4i2, is equal to, minus 20, minus 20, चला, हे, हे, कैंसल जाला, हे, यह यह चत्न माइनस जाला, मांजे, किती जाला, minus 10i1, is equal to minus 20, बरवन, न, मा, i1 किती जाला, यह टेनला, इकड़े गया, किती जाला, 2A, ओके न, i1 मीड़ाला, 2A, तो, i2 किती मीड़तो, टाका, एक कोंटे हे, हे चामाद, एक वैल्यू, यह हे चत्टाका, न, छोटे हे चत्ट, i1 ची वैल्यू, इते टाकोंद्या, minus 6, इंटो, i1, किती हे 2, मांज इतना काई मीड़ाला, minus, यह, minus 2, i2 लद्या, दिकड़े पाटों, minus 12, is equal to minus 2, i2, मांजे, i2 किती जाला, 6A, ठीके न, तर, आशा प्रकारे, अपन, i1 ची वैल्यू काई, फाइंड आउट के लिए, 2A, आणि, i2 ची वैल्यू काई, फाइंड आउट के लिए, 6A, आशा प् करे, आपलाला, with the help of Kirchoff voltage law, नी, problem solve कराई चाहे, कड़ाला, असेल, अत्यांत, सोप्या, बद्धती नी, सांग इतले, down to earth, सांग इतले, कुटा, इमी, पटापट सांगाईचा, प्रोब्लेम संपुन टाकाईचा, आसा, केलील, ने, माला, जा सांगाईचा, अस्त, तम जना, सेल, तमाला, विचारा, आणि, उद्या, आपन, यह चाह रिलेटेड, आज़ोन, एक्जाम्पल, गे हुया, तो, परें, ताटा, बाइ-बाइ, चलो,